प्रदेश की और से तीन तारीक तक मेचे ने भी अपनी और से अलग अलग इंस्टिटिशन को खोलने की छूट दी है और तीन तारीक के बाद कैसे देश को इस करोना की मामारी से बचाया भी जाए अगे बढ़ाया जाए उसके उपर नौ मुख्यमंतरियों ने अपने सुझा सुझाव रखे प्रदेश की और से भी यही सुझाव रखा गया कि जहां बच्चों की सिक्षा एक एहम चीज है वहीं क्योंकि हमारा प्रदेश कॉंपिटेटिव एक्जाम्स में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है चाहे वो एंडिये के हो चाहे मिलिट्री के ज नीती बनाए साथ में जैसे UPSC ने एक्जामें नेशन येर को सेप्टेंबर से शुरू करने की बात करी है CBSC और जो अन्य बोर्ड हैं वो उसके उपर अपने विचार करें और खास तौर पर जो हमारे फार्मर्स हैं आज उनकी प्रिक्यॉर्मेंट को सरकार लेकर चल रही है और उसको और कैसे इंसेंटिव के तौर पर देकर डिले किया जाए उसके उपर केंदर से आगरे किया है हम उमीद रखते हैं कि जीवन सामान्य होगा और उमीद करते हैं कि तीन तारीक के बाद जैसे जैसे अब रूरल एरिया को खोला गया है ग्रीन एरिया को खोला गया है जो हमारे ऑरेंज एरिया है और जो रेड एरियाद में भी कुन्टैमिनेटर जोन के भार के एरियाद हैं उसको कैसे खोला जाए कि अंदर उसके उपर रनीती बनाए अभी तो तीन तारीक की अंदर लगवाग साथ दिन का समय है और ये बड़े एहम साथ दिन जिस तरीके से केसिज बड़े हैं अलग अलग एरियाज के अंदर मुझे लगता है उसकी गंबीरता को हम सब को जानना चाहिए और उसको देखते वे हमें आने की कदम उठाने को कुछ राज्यों ने का कि लोगवाग बढ़ना चाहिए सकता है और ये वन साइज केनोट फिट आल की आज सिचुएशन है हर परदेश की अपनी रन नीती है और मुझे लगता है के इंदर भी समझता है जो राज्ये आज जीरो इफेक्टिड है जो राज्ये आज नेगिट स्टेट ट्रांसपोर्ट बंध है मगर हमें दीरे दीरे विदिन डिस्टिक इंटर डिस्टिक भी नी विदिन डिस्टिक लाइफ को समानने करना पड़ेगा और उसके लिए प्रती एक राज्ये भी प्रती एक डिस्टिक एड्मिनिस्टेशन को भी अरियाना ने कहा है कि अ बोनिपत हो पानिपत हो बुडगाँ हो फरीदा बात हो जरूरी है यहां पर सकती रखना मगर बाकी जिले समानने तौर पर अपनी जीवन काल में इसके भी लग भग तेतर लाख इंपलोईज तो हमारी इंडस्ट्री में बापिस आ चुके हैं दो लाख सतरा अजार के लग भग इंट भटो पे करमचारी वापिस आ चुके हैं और जो रूरल एरिया में इंडस्ट्री थी उसको हमने परमिट कर दिया है बिलकुल इसमें छूट परमिशन के बाद है आने वाड़े दिनों में जो नौन इफेक्टिड एरिया है उसके पुलीस अपनी कारवाई कर रही है अगर इस तरह की कोई गतिविदी हुई है तो कारवाई पुलीस विभागने करनी है महकमे के पास जिस दिन रिपोर्ट आगी है मुसके उपर सक से सकत दो कि वो तो केंदर सरकार तै करेगी हमने अपनी और हमने अपनी और से सजेशन पहले भी लिखित तोर पर दिया था वो पत्तर आपने भी देखा पंजाब ने भी वही लिखकर भेजा है अब तक केंदर सरकार की और से कोई रिप्लाइन या है हमारा तो यह आग रहे है कि इस इस तरह के प्रक्योर्मेंट डिलेज है और दो दिन जैसे आज भी बारिश कई जिलों में हुई है कल भी बारिश हुई है शायद हमें आने वाले एक दो दिनों में जो फार्मर पीछे रह गया जिसको कई जगे हमें समस्य आई कि रात को बारा बजे मार्केटिंग बोर्ड न जो मंडियों में ना आया उसको बुलाकर उसकी प्रक्योर्मेंट प्रोसेस को हम उस दिन कनवे करें साथ में हमारी मंडियों में जो अनाज पड़ा है क्योंकि लेबर की कमी एक सबसे बड़ा हमारे सामने कारण है वो किसी चीज को डिले ना करे इसलिए शायद आज शाम त आने का मौका देंगे कि एट लीस्ट जिसके पास मेसिज गया वा था उसकी प्रक्यॉर्मेट हो एक चीज जरूर आपके माद्यम से कहूंगा कि एक ब्रहम बारी बारी फिलाया जा रहा है कि कोई रिस्ट्रिक्शन है कल भी मेरे पास कई जगे से मेसिज आये कि 200 कुंटल से ज़्यादा गेहूं परचेज नहीं हो रही यह आकड़ा मैं आपको बता देता हूँ पाणिपत मंडी के अंदर एक फार्मर 1609 कुंटल गेहूं लेके कल आया और 1609 कुंटल उसकी परचेज करी सर्सों के जितने हमारे फार्मर्स थे पहले तीन दिन वालों के खाते में पैसे आ चुके मेरे पास स्वम एक फार्मर का मैसिज आया कि मैं एक लाख नौ जार रुपया मेरे खाते में आ चुका है हम आपको दुवारा आपके माद्यम से फार्मर्स को बता देते हैं कि डाई परसेंट जो आड़ती की आड़त है उसको कोई नहीं रोकेगा पोने चार्शो करोड रुपया आड़तियों के लिए हमने अलग से रखावा है 22,000 करोड रुपया हमने CCL के माद्यम से वीट के लिए रखावा है टाइम लग सकता है मगर आप ब्रमित ना हुई है जिस दिन आपको संदेश आए उस दिन आप मंडी में आए जितनी आपकी गेहू है कोई restriction नहीं है अगर फार्मर की registration पे एकड़ वाईज वो गेहू कैलकुलेटिव है हम एक एक दाना उसका परचेश करेंगे आपकी कराहत के लिए financial support के लिए केवल मातर अर्याना ही नहीं पूरे देश का प्रतियक राज्य केंदर के उपर आख लगाए बैटा और उमीद रखते हैं कि अगले चार-पांच दिनों में केंदर भी इसके उपर अपना नेड़े लेगा परदान मंतरी ने भी उस बात को आज बोला है कि finance ministry इसके उपर working कर रही है जैसे 170,000 करोड का package प्रदान मंतरी ने दिया था हम उमीद करते हैं कि अब प्रदान मंतरी जो अमारी industry है जो अमारी MSME है इसके revival के लिए भी फैस्ट